गाइस इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले कि कैसे आप लोग अपने लैपटॉप में Google Chrome को डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करने के बाद उसको कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों Google Chrome को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च करना है एज। तो आपको सिंपल सा ई डी जी ई सर्च करें। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे सर्च करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा माइक्रोसॉफ्ट एज। तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद ये ब्राउजर ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है Chrome, C H R O M E, आपको इतना सिंपल सा लिख देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे Chrome सर्च करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे जो सबसे पहला वाला लिंक देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं W W dot Google dot com और यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है Google Chrome download Chrome. तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना है और उसके बाद यहाँ पे ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इसके बाद इसको डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डाउनलोड Chrome. आप इसको यहाँ पे विंडोज़ 10, 8.1, 8 या 7 के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इसको डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे डाउनलोड Chrome के ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे डाउनलोड Chrome के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डाउनलोड Chrome मैनुअली। तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना है और यहाँ पे ये जो फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। तो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये फाइल है जो डाउनलोड हो चुकी है। इसके बाद आपको यहाँ पे इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको अपने दिस PC में जाना है। दिस PC में जाने के बाद आपको यहाँ पे अपने डाउनलोड्स फोल्डर में जाना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर्स में जाएंगे उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे Chrome setup dot E X E file यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इसके ऊपर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे इतना करेंगे उसके बाद आपसे परमिशन मांगेगा तो आपको यहाँ पे इसको यस कर देना है। तो गाइस जैसे आप लोग यहाँ पे यस करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ सेकंड तक वेट करना है और उसके बाद आपका यहाँ पे ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुछ सेकंड का वेट करने के बाद जो हम लोग यहाँ पे इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पे Google Chrome का आइकन आपको डेस्कटॉप पे देखने को मिल जाएगा। सिंपल से आपको यहाँ पे इसके ऊपर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे इसको स्किप कर देते हैं और यहाँ पे इसको न्यू टैब में ओपन कर देते हैं। तो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से आप लोग बहुत ईजी तरीके से अपने लैपटॉप में Google Chrome को डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.